तो ज़रा फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या दिया गया है। तो फिफ्थ नंबर के क्वेश्चन में दिया गया है कि आपको एक बोर्ड के ऊपर एक फ़ोटो दिख रहा होगा, बोल रहा है कि in figure 6.20 DE parallel to OQ, DE parallel to OQ, DE parallel to OQ and DF parallel to OR so that EF parallel to QR। ये हमें प्रूफ करना है। देखिए ये बहुत आसान है प्रूफ करना, ये बिल्कुल टफ नहीं है। अब फोटो की बात करें तो ज़रा आप फोटो देखिए, फोटो हम इधर ही बना देते हैं। ये कुछ ऐसा एक Triangle दिया गया है ये, हाँ जी, यहाँ पे ये आपका O है, ये कुछ ऐसे, फिर ये ऐसे और फिर ये ऐसे, ये मिलाया गया है, ठीक है। अब देखिए ये हमसे बोल रहा है, नॉर्मली इस फोटो को, ये ओरिजिनल फोटो है, इसके बाद की बात होगी, ये P, अ, Q और ये R ऐसा दिया गया है, ठीक है। नॉर्मली ये फोटो था, अब हम एक एक फोटो बनाएंगे इसमें, ठीक है। फोटो आप देखिए बोर्ड पे तो दिख रहा होगा, लेकिन हम उसी फोटो को अलग-अलग पार्ट में बना रहे हैं, जरा उसे आप ध्यान दीजिए। पहला हमसे बोल रहा है जो गिवन डाटा है वो उस गिवन डाटा के अकॉर्डिंग सबसे पहला बोल रहा है कि D E parallel to O Q, D E parallel to O Q ये दिया है। तो अब देखिए ये हमको दिया है, तो ये O था, फोटो में देखिए डी ई, यानी कि कुछ फोटो में आपको ऐसा दिख रहा होगा, ये ऐसा दिख रहा है, और ये आपका D है और ये आपका E है। बोल रहा है कि D E parallel to O Q है, ठीक है। तो हमें प्रूफ करना था यहाँ पे कि E F parallel to Q R, E F parallel to Q R. अब फोटो में देख के आप उससे समझिए, फिर हम बता रहे हैं आपको करना क्या है। इसमें एक्चुअल में करना क्या है ना कि एक एक स्टेप को फॉलो करते हुए अपने को चलना है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इन Triangle पी ओ क्यू में, सबसे पहले अपन इसमें बात करते हैं। तो यहाँ पे ध्यान से देखिए, इन Triangle पी ओ क्यू, अब हम पी ओ क्यू में बात करें तो पी ओ क्यू में E D parallel to O Q है, या डी ई अब बोल दीजिए, तो D E parallel to O Q ये दे रखा है, D E parallel to O Q ये दे रखा है। अच्छा, ये हमने थेल्स Theorem के हिसाब से ही देखा था। थेल्स Theorem के हिसाब से क्या देखते हैं कि अगर ये और ये पैरेलल हैं तो इनके साइड का रेशियो भी आपस में क्या होगा, बराबर होगा। तो हम यहाँ से ये बोल सकते हैं कि P E upon E Q, तो हम बोल सकते हैं P E upon E Q is equals to, P D upon D O, तो P D upon D O हम ये बोलेंगे, ये हमारी फर्स्ट इक्वेशन हो गई, ठीक है। चलिए एक बात तो आपको समझ में आ गई। सेकेंड हमसे बोला है and D F parallel to O R, D F parallel to O R, D F parallel to O R, हाँ बिल्कुल सही है, D F parallel to O R, मतलब आप फोटो में अगर देखें तो डी एफ आपको कुछ ऐसा दिया गया है, तो ये एफ, ये तो डी है, तो D F parallel to O R. तो अब हम बात करेंगे कौन से Triangle में, तो इसे हम हटाएं तो हम बात करने वाले हैं पी ओ आर में, तो हम बात करेंगे इन Triangle पी ओ आर। अगर हम इस Triangle में बात करें तो हमें ये बोला गया कि D F parallel to O R, मतलब D F parallel to O R ऐसा है। तो जब D F parallel to O R है तो हम यहाँ से बोल सकते हैं कि P F upon F R, तो P F upon F R is equals to क्या हो जाएगा, इज इक्वल्स टू हो जाएगा P D upon D O. तो हम बोलेंगे P D upon D O और ये हमारा हो गया सेकेंड इक्वेशन, ठीक है। अब हमसे क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, हमसे ये बोल रहा है कि आप ये प्रूफ करिए कि जो ई एफ है, एक्चुअल में थोड़ा सा इसको और सही कर दें, ये ऐसे बोल रहा है कि जो ई एफ है, मतलब ई एफ है वो पैरेलल है क्यू आर के, वो पैरेलल किसके, क्यू आर के। तो हमको प्रूफ करना था P T E F parallel to Q R, ऐसा हमें प्रूफ करना है, ठीक है। अब एक बात आप ध्यान से इसमें समझिएगा कि अगर हमें E F parallel to Q R proof करना है, मतलब हमें ये बताना है क्वेश्चन के अंदर कि ये और ये एक दूसरे के पैरेलल हैं, तो ज़रा अब इसे हटाइए, तो ये पूरी जो नौटंकी थी इसे हटा दीजिए और ये भी आप हटा दीजिए ऐसे। अब आपको ज़्यादा बेहतर समझ में आ रहा होगा कि E F parallel to Q R proof करना है। इसका मतलब कि अगर हम बोलें, अगर हम बोलें कि E F parallel to Q R है, तो हमें एक्चुअल में प्रूफ क्या करना चाहिए, हमें एक्चुअल में प्रूफ ये करना चाहिए कि P E upon E Q, P E upon E Q is equals to P F upon F R. तो P F upon F R, हम ये बोलते हैं कि अगर ये रेशियो आपस में इक्वल हो गया, मतलब दोनों लाइनें एक दूसरे के पैरेलल हैं, ऐसा बोल सकते हैं बिल्कुल। तो हमें इन दो इक्वेशन की हेल्प से यही चीज़ लानी है। तो अब ज़रा यहाँ पे ध्यान से देखिए कि फर्स्ट इक्वेशन में P D upon D O, जो यहाँ पे डी दिया था ना, हम इसी की बात कर रहे हैं, डी है और यहाँ आपका ओ था, तो ये ऐसा आपने देखा था, ऐसा कुछ ये ऐसे था। तो P D upon D O, तो देखिए P D upon D O बराबर किसके, P E upon E Q. और यहाँ पे देखिए P D upon D O P F upon F R के है, ठीक है। तो ये और ये जब आपस में बराबर हैं तो ये दोनों भी आपस में क्या होंगे, बराबर। तो हम बोल सकते हैं कि पुट इन फर्स्ट, मतलब जो सेकंड है उसको हम फर्स्ट में पुट करते हैं, मतलब P D upon D O के प्लेस पे P F upon F R put करते हैं। तो जब यहाँ रखेंगे तो पी ई, यहाँ देखिए P E upon E Q, अब इसके प्लेस पे हम पुट कर देंगे P F upon F R, तो P F upon F R ये हो गया। तो हम देख रहे हैं कि जब ये चीज़ हो गया तो यही हमें लाना भी था। तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि बाई थेल्स theorem अगर ये रेशियो आपस में बराबर आ जाता है तो हम बोलेंगे कि जो ई एफ होगा वो पैरेलल होगा किसके, क्यू आर के, और यही हमें प्रूफ करना था, तो हम बोल देंगे हेंस प्रूव्ड। ठीक है, बात समझ में आ गई।